नमस्कार दोस्तों, ये MP police voice 800 metre running start हो गई है। ये प्रत्येक बच्चों को दो दो सेकंड के बाद छोड़ा जा रहा है और दस बच्चों का ये बैच बना हुआ है। Motilal Nehru stadium में यह रनिंग चलती हुई Bhopal से और ये दस लोगों पूरे बच्चे दौड़ते हुए। Motilal Nehru stadium का ट्रैक बहुत ही अच्छा ट्रैक है, जिसने जैसे बिना सूझ के भी प्रैक्टिस की है तो वो बिना सूझ के भी टाइमिंग लगा सकता है, रनिंग कर सकता है। सभी कॉर्नर पर जो कांस्टेबल खड़े हुए हैं, ये सभी को चेयर अप करते हैं, मोटिवेट करते रहते हैं हमेशा दौड़ने के लिए। ये भाई के पैर में दिक्कत लग रही है, लगता है ये रुकेगा, ये भाई रुक गया। स्टाफ के लोग आते हुए, डॉक्टर भी साथ में उनके, उस शायद पूछ रहे हैं कि रनिंग करनी है या रुक रहे हैं। देखते हैं भाई रुकेगा कि रनिंग करेगा। हम्म, और जब तक लड़कों का ये पहला राउंड ख़त्म होने वाला है, वो बस एक लास्ट राउंड और लगाना है, 800 मीटर कंप्लीट हो जाएगा। ये 400 मीटर का पूरा ट्रैक है Motilal Nehru stadium का। ये पहला लड़का आगे आता हुआ। यहाँ पर रनिंग करने के लिए लास्ट में फिनिश के लिए सभी लोग चेयरअप भी करते हैं और बोलते भी हैं 80 से 100 मीटर बचा हुआ है तो सभी को लास्ट में तो जान लगानी ही लगानी है। अभी से डीमोटिवेट नहीं रहना है। जिस भी भाई का भी फिजिकल है तो वो रनिंग देखे, बस दौड़ते रहना है, स्टेप छोटे नहीं करना है। जो भाई दौड़ रहा है बस लंबे लंबे पैर फेंकते हुए दौड़ते जाना है और एक दूसरे को कवर करते हुए हो सके तो आगे वाले को अपने को काटने की कोशिश करते करनी है हमेशा। बहुत ही बढ़िया, लगभग डेढ़ राउंड ख़त्म हो गया। अब यहाँ से 200 मीटर बचा हुआ है और दो मिनट टाइम हुआ है बच्चों का। मतलब बहुत अच्छी रनिंग चल रही है, सभी बच्चे पास हो सकते हैं इसमें, एक को छोड़ के जो रुक गया था स्टार्टिंग में। बस 200 मीटर के बाद यहाँ से फुल एफर्ट लगा देना है बॉडी का और फिनिश करना है। और फिनिशिंग लाइन के जब तक ना हो जब तक बिल्कुल फुल स्टेप में ही रनिंग करनी है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे एक एक सेकंड से रह रहे हैं, वो बहुत ज़्यादा अखर जाता है बच्चों को। ये Motilal Nehru stadium Bhopal में रनिंग चलती हुई। यहाँ पर देखते हैं अभी पहला लड़का आने वाला है कि नहीं। हाँ, पहला बच्चा आ गया है। दूसरा इस बीच में कितने हैं, तीन चार पाँच छः लोग तक आ गए हैं यहाँ पे। देखते हैं इस बैच में कितने लोग पास होते हैं। Motilal Nehru stadium Bhopal.
और इसके बाद अभी लड़कियों की रनिंग स्टार्ट हो गई है। ये लड़कियों का बैच, लड़कियों के लिए चार मिनट टाइम है 800 मीटर के लिए और लड़कों को दो पैंतालीस आठ सौ मीटर के लिए। ये पहली लड़की की रनिंग देखना, ये स्टार्टिंग से लास्ट तक आगे ही रहेगी टॉप पे। बहुत बढ़िया दौड़ती हुई सभी लड़कियाँ साथ में। लड़कियों को भी ज़्यादा नहीं है, बस पहला राउंड आराम से नॉर्मल लगा के एक चालीस पैंतालीस तक लगा के बस दूसरा राउंड भी मेंटेन ही करना है, क्योंकि चार मिनट बहुत ज़्यादा टाइम है लड़कियों के लिए। आराम से रनिंग कर सकती हैं कोई भी लड़की हो चार मिनट तक। और बाद में अगर कोई लड़कियाँ रुकती हैं, रहती हैं तो उनको support करने के लिए स्टाफ भी है। और Motilal Nehru stadium का स्टाफ सबसे ज़्यादा सपोर्टिव स्टाफ है, जो बच्चों की सबसे ज़्यादा हेल्प कर रहा है। क्योंकि खुद के एक्सपीरियंस है, मैं खुद का फ़िज़िकल अभी था तेरह तारीख को, उससे बता रहा हूँ। तो ये लड़कियों का पहला राउंड ख़त्म होने वाला है और जो सामने वाला टेंट दिख रहा है उसमें शॉर्ट पुट चल रहा है और ये सेकंड वाले में यहाँ लॉन्ग जंप का है इवेंट। और यहाँ पर जो कांस्टेबल खड़े हुए हैं, सब के अलग अलग टाइमिंग बताते हैं, पहले राउंड की अलग अलग टाइम लगाए रहते हैं, सबका चेस्ट नंबर लिख लेते हैं ताकि याद रहे। और इसके बाद यहाँ जो लड़के खड़े रहते हैं, जो रनिंग ख़त्म करने के बाद फिर यहीं स्क्रीन पे सामने जो लगी हुई है उस पर टाइम बताते हैं। ठीक है, टाइम लग जाता है। और ये जो डॉक्टर भी घूम रहा था कि जब फिनिश करने के बाद अगर किसी को कोई दिक्कत होती है, ये लड़की दौड़ रही है, इसको देख लो, ये लास्ट में, लास्ट तक फर्स्ट ही रहेगी, फिनिश अच्छा करेगी, अच्छे टाइम में आएगी, बाकी बच्चे अभी टाइम में आएँगी। और जो सामने एंबुलेंस खड़ी हुई है, वहाँ पे जो दिख रहा है ये टेंट लगा हुआ है, यहाँ पर यात्रा भत्ता मिल रहा है। अगर कोई कैंडिडेट दूर से आता है तो अपना टिकट लेके आए, वो टिकट लगा सकता है बस, ट्रेन, बाइक या जिससे भी जो आ रहा है, और जिसको चाहिए तो अपना खाता वाता नंबर दे के लिख सकता है और अपना यात्रा भत्ता प्राप्त कर सकता है। अब देखेंगे कि जो बच्चियाँ जैसे बहुत ज़्यादा डाउन हो जाती हैं, पीछे रह जाती है, तो स्टाफ वाले लोग कैसे उसको support करते हैं, कैसे उसको साथ में दौड़ाते हैं, तो ये भी देख सकते हैं। ये हमारे ये हमारे सिपाही भाई बच्चियों को दौड़ाते हुए साथ में, जो बच्चियाँ पीछे रह गई हैं उनको मोटिवेट करते हुए और मैडम भी साथ में रनिंग करते हुए उनको दौड़ाते हुए। तो इतना ज़्यादा सपोर्टिव स्टाफ है, आप देख सकते हैं कि खुद जो कांस्टेबल हैं तो वो खुद साथ में दौड़ रहे हैं बच्चों को, कि वो उनको मोटिवेट कर रहे हैं कि हाँ दौड़ते रहो। तो इसलिए आपको गिव अप नहीं करना है, पूरा 800 मीटर फिनिश करना है, रनिंग करते रहना है। और हर जगह ये सिपाही भाई लगे हुए हैं मोटिवेट करने के लिए।
और ये यहाँ पर पूरा motilal stadium आप देख सकते हैं, बहुत अच्छा ट्रैक है दौड़ने के लिए। ये पहली बच्ची आ चुकी है, इसको मतलब जो स्टार्टिंग से एंड तक टॉप पे ही रही और उसने फिनिश किया अच्छा। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पहुंचाएं। डेली अपडेट देखने के लिए देव फिजिकल एकेडमी को सब्सक्राइब करें। और लगभग रनिंग का पूछते तो रनिंग चार बजे से स्टार्ट हो रही है और छः साढ़े छः बजे तक सभी बैच की रनिंग ख़त्म हो जाती है। और ये जो बैच की रनिंग चल।